The bodies of living organism are made up of microscopic units called cells. हमारी जो लिविंग ऑर्गेनिज्म की बॉडी है वो माइक्रोस्कोपिक यूनिट जिसको कि हम लोग सेल कहते हैं उससे बनी होती है। ये लिविंग ऑर्गेनिज्म कौन-कौन से होते हैं ये जान लेते हैं हम लोग। जैसे इसमें हम लोग, हम लोग के आते हैं archaebacteria, eubacteria, protist, fungi, plant, animals. ये सारे ही हमारे लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं। Cell is the basic structural and functional unit of living organism. ठीक है, इसका क्या मतलब है? हम लोग कहते हैं कि the cell is the building block of living organism. इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब ये है कि जैसे भी कोई घर हमारा बना होता है वो एक छोटी-छोटी ईंटों से मिलके बना होता है, ऐसे ही लिविंग ऑर्गेनिज्म की जो बॉडी होती है वो सेल्स से मिलकर बनी होती है। ठीक है, छोटी-छोटी सेल्स मिलके पूरी बॉडी बनाती हैं। ठीक है, cell share common fundamental properties. इसका क्या मतलब है? फंडामेंटल प्रॉपर्टीज़ का क्या मतलब है हमारा? फंडामेंटल प्रॉपर्टीज़ का मतलब ये है कि जैसे कोई भी सेल हो, किसी की भी सेल हो, चाहे वो प्रोटिस्टा की हो, चाहे वो एनिमल्स की हो, किसी की, की भी सेल हो, सिंगल सेल हो, मल्टी सेल हो, किसी भी तरह की कोई भी सेल होगी उसकी कॉमन फंडामेंटल प्रॉपर्टी होगी। मतलब कि उसका एक जेनेटिक मटेरियल होगा, जेनेटिक मटेरियल जो कि डीएनए से मिलके बना हुआ होगा, डीएनए का बना हुआ होगा, और जो कि सराउंडेड होगा डीएनए से बना हुआ होगा, और जो कि सराउंडेड होगा उस प्रोटोप्लाज्म से, हम्म, प्रोटोप्लाज्म से सराउंडेड होगा। और, अ, जो भी, अ, उसकी एनर्जी की, किसी भी सेल की एनर्जी मेटाबॉलिज्म जो होगी, एनर्जी प्रोड्यूस करने की जो प्रोसेस होगी, वो चाहे लोअर ऑर्गेनिज्म की हो चाहे हायर ऑर्गेनिज्म की हो, वो सेम होगी। वो प्रोसेस एनर्जी मेटाबॉलिज्म की सेम होगी, चाहे वो हायर एनिमल की हो या फिर वो लोअर ऑर्गेनिज्म की हो। ठीक है, सेल तो अब सेल्स के बारे में आगे पढ़ने से पहले हम लोग इसकी कुछ हिस्ट्री जान लेते हैं। हिस्ट्री क्या है? सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि cell was discovered by, who discovered the cell. तो वो साइंटिस्ट का नाम है रॉबर्ट हुक। रॉबर्ट हुक, इन्होंने सेल को सबसे पहले डिस्कवर किया था। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने कॉर्क, कॉर्क सब लोग नाम सुना होगा कॉर्क का, कॉर्क की एक स्लाइड बनाई और उसको सेल्फ डिज़ाइन माइक्रोस्कोप में देखा। सेल्फ डिज़ाइन क्यों कह रहे हैं हम लोग? सेल्फ डिज़ाइन इसलिए कह रहे हैं क्योंकि इन्होंने कुछ जुगाड़ करके कुछ लेंस वेंस को जोड़ के एक कुछ सेल्फ डिज़ाइन माइक्रोस्कोप बनाया और उसके नीचे अपनी कॉर्क की स्लाइड को देखा तो उनको क्या दिखाई दिया, उनको ये हनी कॉम शेप के छोटे-छोटे स्ट्रक्चर्स दिखाई दिए या छोटे-छोटे कंपार्टमेंट्स दिखाई दिए। और ये जो कंपार्टमेंट्स थे ये हॉलो थे। हॉलो मतलब कि इनके बीच में उनको कुछ भी नहीं दिखा, ये खाली स्पेस दिखा इनको।
और ये जो वॉल्स थी, इन वॉल्स पे इनको सुबेरिन का डिपोजिशन मिला। हम्म, तो इन खाली हॉलो स्ट्रक्चर्स को रॉबर्ट हुक ने क्या नाम दिया? इन्होंने इसको नाम दिया सेल का। तो इन खाली कंपार्टमेंट्स को रॉबर्ट हुक ने सेल बोला। और ये जो प्लांट लिया था इन्होंने इन्होंने जो कॉर्क लिया था वो क्वारिकस प्लांट का था। क्वारिकस, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि कि वो प्लांट कौन सा था जिससे इन्होंने सबसे पहले कॉर्क को, कॉर्क की सेल को देखा था, तो वो प्लांट था हमारा क्वारिकस। अब एक बात आती है, इसके बाद हम लोग कहते हैं कि ये जो कॉर्क होता है वो हमारा डेड सेल होता है, ठीक है। तो अगर क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि who discovered the cell, then the answer will be Robert Hooke. But if the question is who discovered the living cell first, then the answer will be Anton van Leeuwenhoek. तब आपका आंसर होगा एंटन वॉन ल्यूवेनहॉक। अगर पूछा जा रहा है कि किसने सबसे पहले लिविंग सेल को देखा, then the answer will be Anton van Leeuwenhoek. तो एंटन वॉन ल्यूवेनहॉक ने क्या किया, इन्होंने अपना एक माइक्रोस्कोप बनाया और इन्होंने एक पॉन्ड का वाटर, पॉन्ड वाटर लिया जिसको कि माइक्रोस्कोप के नीचे देखा, तो इन्होंने सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिज्म को उस पॉन्ड वाटर में देखा। तो सबसे पहले लिविंग ऑर्गेनिज्म को देखने वाले कौन थे? एंटन वॉन ल्यूवेनहॉक थे। बाद में इन्होंने क्या किया, इन्होंने बहुत सारे स्पर्म्स को देखा, स्पर्म्स जिसमें human, dog, rabbit, frog, fishes and insects, इन सबके स्पर्म्स को भी इन्होंने माइक्रोस्कोप के नीचे देखा, ठीक है। उसके बाद हम लोग आते हैं, देखते हैं कि हु डिस्कवर्ड द न्यूक्लियस. तो इसके लिए आपका आंसर होगा Robert Brown. Robert Brown discovered the nucleus. इसके बाद हम लोग बात करते हैं सेल थ्योरी की। तो who cell theory was given by Schleiden and Schwann. Schleiden and Schwann दो साइंटिस्ट थे जिन्होंने, श्लाइडेन जो थे ये बॉटनिस्ट थे और श्वान थे ये जूलॉजिस्ट थे, ठीक है। तो श्लाइडेन ने इंडिविजुअली अपने थ्योरी दी और श्वान ने भी सेम थ्योरी दी, बट दोनों ने इंडिविजुअली थ्योरी दी थी। और <clears throat> बाद में कुछ इसमें फ्रेज, कुछ पॉइंट्स जोड़े गए, जिनको जोड़ने के बाद इस सेल थ्योरी को बोला गया मॉडर्न सेल थ्योरी। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है who gave the modern cell theory, then the answer will be Schleiden, Schwann and Rudolf Virchow. Okay, चलिए हम लोग देख लेते हैं ये मॉडर्न सेल थ्योरी क्या है, क्या कहती है ये मॉडर्न सेल थ्योरी। तो मॉडर्न सेल थ्योरी में हमारा फर्स्ट पॉइंट है all living organisms are made up of cell या फिर सेल्स।
इसका मतलब हम यहाँ पे cell स्लैश लगा के सेल्स क्यों कह रहे हैं? Cell इसलिए कह रहे हैं क्योंकि अगर कोई सिंगल सेलुलर होगा, मतलब यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म होगा, वो भी cell का ही बना हुआ होगा, और या फिर कोई मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म होंगे तो वो भी cell से ही बने हुए होंगे। ठीक है। <clears throat> Second point is all metabolic reactions takes place in cells. Thus, the cells are structural and functional unit of life. जितनी भी मेटाबॉलिक रिएक्शंस होती हैं like respiration, digestion, circulation, excretion, nutrition, ये सब सेल्स में ही होती हैं। एक cell में हो रही है that means कि वो पूरी लिविंग ऑर्गेनिज्म में हो रही है। अगर हम कहते हैं कि एक cell रेस्पायर कर रही है that means कि वो पूरी बॉडी रेस्पायर कर रही है। और इसको हम अनदर वर्ड में भी कह सकते हैं, जैसे कि, uh, if the body needs nourishment that means actually the cell needs nourishment. Okay, now the third point, third point, this point is actually added by Rudolf Virchow. इन्होंने रुडोल्फ वर्चाउ ने क्या बोला कि all cells arises from pre existing cells. इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब है कोई भी cell है वो अराइज होती है पहले से, कोई cell प्रेजेंट है उसी के डिवीजन से कोई cell अराइज होती है। इन्होंने अपनी एक कॉमन लैंग्वेज में एक क्या बोला इस पॉइंट को, ओमनिस सेलुला ई सेलुला। ठीक है, अब हम लोग देख लेते हैं types of organism. So, uh, on the basis of number of cells, number के अकॉर्डिंग कितने तरह के ऑर्गेनिज्म होते हैं नंबर के हिसाब से। uh, तो हमारे दो तरह के होते हैं, एक यूनिसेलुलर है, जैसा कि नाम से समझ में आ रहा है, uni means single, one, cellular means cell, single celled organism. अब सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिज्म क्योंकि सिंगल cell के हैं बहुत ही सिंपल होंगे, इनकी सारी लाइफ प्रोसेस एक ही cell में, सारी लाइफ प्रोसेस जैसे कि डाइजेशन, एक्सक्रीशन, रेस्पिरेशन, रिप्रोडक्शन, ये सब चीज़ें एक ही cell में निपट जाती होंगी, एक ही cell में हो जाती हैं। इसके एग्जाम्पल्स क्या क्या हैं? बैक्टीरिया, प्रोटिस्टा। प्रोटिस्टा में हमारे कौन कौन से एनिमल्स आते हैं, लाइक, अ, ये अमीबा, पैरामीशियम और ईस्ट। ईस्ट एक फंजाई है, फंजाई का एक, एक ही एग्जाम्पल है जो कि सिंगल सेल्ड होता है, बाकी नहीं होते हैं। नेक्स्ट हमारे मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म होते हैं। अब जैसा कि आपको नाम से पता चल रहा है, मल्टी मीन्स कई सारे, सेलुलर मीन्स सेल, कई सारी सेल्स मिलके जब ऑर्गेनिज्म बनाती हैं तो वो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म होते हैं। इसमें हमारे आते हैं प्लांट, एनिमल्स, ये जो होते हैं मोर कॉम्प्लेक्स होते हैं और इनमें एक खास बात होती है मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म की कि इनमें हमको डिवीजन ऑफ लेबर देखने को मिलता है। अब ये डिवीजन ऑफ लेबर क्या है? डिवीजन ऑफ लेबर ये है कि कई सारी सेल्स मिलके जब एक स्पेसिफिक फंक्शन परफॉर्म करती हैं तो उसको हम डिवीजन ऑफ लेबर कहते हैं। जैसे कि हम लोग एग्जाम्पल के तौर पे ले लेते हैं कि जब कई सारी सेल्स मिलके हमारा बना देती हैं, डाइजेस्टिव सिस्टम बनाती हैं, वो उसका काम सिर्फ होता है फूड को इनटेक करना, फूड को डाइजेस्ट करना, फूड को एक्सक्रीट करना। तो ये कई सारी सेल्स मिलके हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम बना रही हैं। या फिर हम ले लेते हैं कई सारी सेल्स मिलके हमारा नर्वस सिस्टम बनाती हैं, कई सारी सेल्स मिलके रेस्पिरेटरी सिस्टम बनाती हैं, कई सारी सेल्स मिलके हमारा सर्कुलेटरी सिस्टम बना देती हैं। ये हमारा डिवीजन ऑफ लेबर हो जाता है। मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में हमको डिवीजन ऑफ लेबर देखने को मिलता है, ठीक है। All cells, whether they exist as one celled organism or as a part of multicellular organism, are capable of carrying out certain basic functions such as nutrition, respiration, growth and reproduction. These functions are essential for the survival of cells. कोई भी सेल है, इसमें इस पॉइंट में क्या कहा जा रहा है, कोई भी सेल है, चाहे वो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म की हो, चाहे वो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म की हो। यूनिसेलुलर सेल ऑर्गेनिज्म की अगर सेल होगी तो वो सिंगल सेल, और अगर मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म की सेल है तो वो बहुत सारी सेल्स जो मिल के एक ऑर्गेनिज्म को बना रही हैं, वो कुछ बेसिक फंक्शंस होते हैं जो वो सब परफॉर्म करती हैं, जैसे कि न्यूट्रिशन, रेस्पिरेशन, ग्रोथ, रिप्रोडक्शन, ये सारे फंक्शंस हर एक सेल के द्वारा परफॉर्म किए जाएंगे, ठीक है। ये सारे फंक्शंस एसेंशियल होते हैं उन सेल्स की सर्वाइवल के लिए, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई आप लोगों को। तो हम लोग आते हैं साइज ऑफ सेल्स पे। ये भी हमारे स्मॉल वन पॉइंट क्वेश्चन हो सकते हैं, जैसे कि अगर आपसे पूछा जा जाए पूछा जाए कि which is the smallest cell, तो आपका आंसर होगा पीपीएलओ। अब ये पीपीएलओ क्या है? पीपीएलओ है हमारा प्लूरो निमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म, या फिर हम इसको माइकोप्लाज्मा भी बोलते हैं। इनकी साइज़ की रेंज क्या हो सकती है? ये पॉइंट वन माइक्रोमीटर से लेके पॉइंट थ्री माइक्रोमीटर तक के हो सकते हैं। इनकी ये प्लेस क्या होती है? ये वायरस और बैक्टीरिया के बीच में रखे जाते हैं, मतलब इनका साइज़ जो होता है वायरसेस से थोड़ा सा बड़ा और बैक्टीरिया से थोड़ा छोटा ही होता है, स्मॉलर देन बैक्टीरिया होते हैं, ठीक है। और एक ख़ास बात इनकी ये होती है कि इनमें सेल सेल वॉल नहीं होती है, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए कि which is the smallest cell, then the answer will be PPLO, ठीक है। But if the question is smallest cell with cell wall, then the answer will be bacteria, ठीक है।
Cell wall होती है बैक्टीरियाज में, बट माइकोप्लाज्मा में सेल वॉल नहीं होती है, ठीक है। Now the next next question हमारा क्या पूछा जा सकता है, which is the largest cell. तो हमारी लार्जेस्ट सेल क्या है? ऑस्ट्रिच एग। ऑस्ट्रिच एग भी एक सिंगल सेल है और ये लार्जेस्ट सेल है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग आते हैं टाइप्स ऑफ सेल पे। टाइप्स ऑफ एक्चुअली हमको यहाँ पे ऑर्गेनिज्म है, दो तरह के ऑर्गेनिज्म होते हैं, नॉन सेलुलर ऑर्गेनिज्म और सेलुलर ऑर्गेनिज्म। तो नॉन सेलुलर, जैसा कि हमको नाम से पता चल रहा है, नॉन मीन्स नो, यहाँ पे सेल नहीं है, नो सेल। ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनमें सेल प्रेजेंट नहीं होती है, non cellular organism that do not contain any cell in their body organisation. इसके एग्जाम्पल क्या हो सकते हैं हमारे? इसके एग्जाम्पल हो सकते हैं वायरसेस, ठीक है। Viruses lack any membrane, hence do not show characteristic of life until they enter a living body. जैसे कि जब तक ये वायरसेस किसी लिविंग बॉडी लाइक किसी प्रोकैरियोटिक सेल या यूकैरियोटिक सेल में एंटर नहीं कर जाते, तब तक ये अपनी बॉडी का कोई भी फंक्शन परफॉर्म नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अपनी बॉडी की लाइफ साइकिल को कंप्लीट करने के लिए इन्हें किसी प्रोकैरियोटिक सेल या यूकैरियोटिक सेल में एंटर करना ज़रूरी है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे आते हैं सेलुलर ऑर्गेनिज्म। सेलुलर, जैसे कि बात आपको नाम से पता चल रहा है, that contain either one और many cells in their body. Examples हमारे हो सकते हैं bacteria, plant and animals. Cellular organism को अगेन दो, दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। ये कौन-कौन से हैं? Prokaryotes and eukaryotes. Prokaryote, pro means primitive, karyons means nucleus. इस, इसका मतलब है कि इनके जो न्यूक्लियस होंगे वो प्रिमिटिव न्यूक्लियस होंगे, इनमें कोई भी मेम्ब्रेन बाउंड स्ट्रक्चर प्रेजेंट नहीं होगा। मेम्ब्रेन बाउंड स्ट्रक्चर हमारे कौन-कौन से होते हैं? ये हमारे होते हैं nucleus, endoplasmic reticulum, Golgi body, ठीक है। और इसका एग्जाम्पल है हमारा bacteria. Eukaryotes, eukaryotes, eu means true, ठीक है, you means होता है true and karyon means nucleus. ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनमें ट्रू न्यूक्लियस होगा वो हमारे यूकैरियोट्स होंगे। ये एडवांस्ड होते हैं, इनमें ऑर्गेनल्स प्रेजेंट होते हैं। Organelles means double bounded structures जो सेल में पाए जाते हैं। कौन-कौन से? आ, हमारा ई आर हो गया, न्यूक्लियस हो गया, गोल्गी बॉडी हो गया, ये सब हमारे ऑर्गेनल्स होते हैं जो कि यूकैरियोटिक सेल में पाए जाते हैं। यूकैरियोटिक सेल्स के एग्जाम्पल हैं प्रोटिस्टा, जिनमें हमारे अमीबा, पैरामीशियम ये सब आते हैं, फंजाई, प्लांटी, इसमें प्लांट सेल्स आती हैं, एनिमेलिया, इसमें एनिमल्स की सेल्स आती हैं, ठीक है।
नेक्स्ट पॉइंट क्या है? नेक्स्ट ये है कि राइबोसोम्स, ये जो राइबोसोम्स होते हैं ये प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोट्स दोनों में प्रेजेंट होते हैं। ये कोई भी मेम्ब्रेन बाउंड नहीं होता है। This it is not a bounded by any membrane. ये किसी भी मेम्ब्रेन से बाउंड नहीं होता है और ये प्रोकैरियोट एंड यूकैरियोट्स दोनों में प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट क्लास में हम लोग देखेंगे, नेक्स्ट क्लास में हम लोग प्रोकैरियोटिक सेल का स्ट्रक्चर देखेंगे, डिटेल में पढ़ेंगे प्रोकैरियोटिक सेल को। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच। अगर आपको मेरा ये लेक्चर पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके इसको शेयर, शेयर करिए। तब तक के लिए थैंक यू.